Hello friends, sona's creativity channel में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करेंगे देखिए इस toran design का पार्ट टू। ये देखिए जो सेकंड वाला पार्ट बनाएंगे वो वाला, और फर्स्ट वाला आपके साथ हम शेयर कर चुके हैं कि किस तरीके से बनाएंगे। ये देखिए इसमें टमाटर भी बना करके हमने कंप्लीट कर दिखाया है, आपको पूरा ये बता दिया है कि किस तरीके से इसको बनाएंगे। ये देखिए पूरा हमने आपके साथ ही शेयर किया है स्टेप बाय स्टेप, टमाटर बनाना भी और ये डिज़ाइन भी इसकी कि किस तरीके से बनाएंगे। देखिए अब हमको इसका सेकंड पार्ट देखिए हमने दिन भर में इतना ही कंप्लीट कर पाया है। देखिए इतना ही कंप्लीट किया है। ये आ, ये तो हमने थोड़ा सा कल बता दिया था, एक दो तीन, तीसरी लाइन कंप्लीट हुई है। अब यहाँ से स्टार्ट करना है, देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे इस वाले फ्लावर से, ध्यान से देखिएगा, इस फ्लावर से यहाँ से स्टार्ट करेंगे। इसमें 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 तो एक दो तीन चार पाँच छः फ्लावर्स है ना, तो अब पाँच बनेंगे। पाँच के बाद फिर चार बनेंगे, चार के बाद तीन, तीन के बाद दो, दो के बाद एक, और जाके कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इसमें हम टमाटर बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और येलो वाला कलर इसमें ज्वाइंट करते हैं। ये देखिए येलो वाला है ना, देखिए इसमें ध्यान से देखिए तीन है ना, तीन तीन, ये देखिए छः हैं पूरे। ये देखिए इस तरीके से। अब इसमें डालेंगे ऐसे, ठीक है, और इसमें ऐसे डालेंगे। और उसके बाद से ही तो हमने सब आपको बता दिया है, लेकिन फिर भी बता देते हैं आपको कि अगर आपको नहीं समझ में आता है उससे तो इससे समझ लीजिएगा। देखिए एकदम बीचों बीच में डालना है, साइड से नहीं। देखिए एकदम बीचों बीच में जो स्पेस खाली है वहाँ डालिए। और उसके बाद से यहाँ पे हम सबसे पहले एक नॉट लगाएंगे, जिस तरीके से बनाते हैं लगाते हैं उसी तरीके से। देखिए ऐसे ऐसे लगा लिया। और देखिए इसको ऐसे टर्न कर हो जाएंगे, कई बार कर देंगे। और उसके बाद से एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और चार डबल क्रोशिया बना लेते हैं, ठीक है। चेन को लेकर के चार, तो दो हो गया, तीन और ये चार। ये देखिए बना लिया ना हमने चार। उसके बाद से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ बनाना है चेन, और इसी को खींच देना है इस तरीके से। जितना बड़ा आप पफ चाहते हो उतना ही खींचिए, ज़्यादा लंबा नहीं करना है, मीडियम साइज़ में रखना है। और फिर एक ही धागे में से इसको निकालते हुए हमको पफ बना लेना है, ऐसे ऐसे और ऐसे। ये देखिए फिर यहाँ पे हम इसको बांध देंगे, नॉट लगा देंगे ऐसे। फिर फर्स्ट रो है ना, तो देखिए दो एक पास में बनेंगे। कभी भी याद रखिएगा, हमेशा याद रखिएगा कि जब हमारा फर्स्ट रो कंप्लीट करेंगे, स्टार्ट करेंगे, तो वहाँ पे हम बीच में दो फ्लावर बनाएंगे और साइड साइड में नौ नौ चेन बनाएंगे।
देखिए इस तरीके से किया हमने, इस तरीके से बांध दिया, ठीक है। फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ चेन बना लिए हमने। और देखिए ऐसे इसके बीचों बीच में फिर यहाँ डाल के हम चार डबल क्रोशिया बना लेते हैं। ऐसे इसमें डालेंगे और चार डबल क्रोशिया बना लेते हैं। देखिए फ्लावर में ही डिज़ाइन स्टार्ट करनी है हमको, ऐसे ऐसे हो गया ना। देखिए इस तरीके से ये फर्स्ट वाला हो गया इस तरीके से। और इसमें हमको फिर ये, ये जो टमाटर वाला है ना, इसके बीचों बीच यहाँ पे बनेगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ बना लिए। फिर इसको खींचेंगे और फिर दो पफ बनाएंगे एकदम पास पास में। तो तीन हो गया, चार पाँच छः और एक सात। देखिए जितना पफी चाहते हो, जैसा चाहते हो वैसे ही बनाइए आप, कोई ज़रूरी नहीं है कि कम लीजिए, आपका मन है तो आप और भी इसको मोटा बना सकते हैं, जिससे देखने में और भी लुक अच्छा आएगा इसका। तीन चार पाँच और ये छः, देखिए ऐसे बना लिए ना। फिर यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ चेन लिया और फिर इस फ्लावर मिला के यहाँ पे हम चार डबल क्रोशिया बना लेते हैं। इसी तरीके से ये वाली रो तो हमको पूरी फर्स्ट रो ऐसे ही कंप्लीट करनी है, ठीक है। फिर सेकेंड रो में आते हैं तो फिर आपको बता देते हैं, और थर्ड रो में थोड़ा सा बता देते हैं, उसके बाद से फिर इसको हम पूरा कंप्लीट ही करके आपको अब दिखाएंगे। देखिए तीन हो गया, अब ये चार, तो इसको हम आपको कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं। दो बना लिए हमने, देखिए एक ये हो गया और एक ये हो गया। ये देखिए हमारी सेकेंड रो हमने स्टार्ट कर दी है। ये देखिए यहाँ से हमने यहाँ पे यहाँ कंप्लीट किया, फिर इधर टर्न हो गए तीन चेन ले करके, और यहाँ पे देखिए हमने सब में डबल डबल बना दिया है। एक दो, एक में एक वाले में देखिए चार में, एक में दो, एक में दो, एक में दो, ठीक है। और उसके बाद से फिर हमने नौ चेन लिया और फिर यहाँ पे हम देखिए पफ बनाएंगे ऐसे। देखिए यहाँ पे पफ बना लेते हैं, तीन चार पाँच और एक छः, ठीक है। इसको फिर ऐसे करके अब देखिए यहाँ पे हमें एक बनाना था, फर्स्ट वाले में हमने दो बनाया था ना पास पास में, ऐसे दो चेन ले करके। अब देखिए हमको यहाँ दो नहीं एक ही बनाना है। और देखिए क्या करना है, यहाँ पे हमको इसको स्लिप नॉट से इस जगह पे ज्वाइंट करना है। देखिए इस जगह पे, ठीक है, यहाँ पे इसको ज्वाइंट करेंगे ऐसे। फिर यहाँ पे एक चेन लेंगे और इसको ऐसे खींच लेंगे, ठीक है। और फिर इसमें से डाल के ऐसे निकालते हुए एक पफ और तैयार करेंगे।
देखिए फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ चेन ले लिया ना, सेकेंड वाली रो, रो है इसमें हमारी। और फिर देखिए इस वाले में यहाँ पे डाल करके ऐसे डबल डबल बना लेना, डबल क्रोशिया करना है एक, एक वाले में। देखिए इस तरीके से यहाँ भी डबल, यहाँ भी डबल और यहाँ भी डबल, ऐसे देखिए इस तरीके से बना लेना है। ये देखिए फिर यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ, ठीक है, नौ चेन लेना है। और देखिए नौ चेन लेंगे और फिर थोड़ा सा खींच के इसको पफ बना लेते हैं। यहाँ पे सेम वही प्रोसेस है जो भी हमने बताया। उसके बाद से फिर आपको हम थर्ड रो बताते हैं। ऐसे खींचते हुए ऐसे और ऐसे, ठीक है ना। उसके बाद से इसको ऐसे ले लिया हमने। फिर जो ये वाला है ना फर्स्ट, ये देखिए इसका ऐसे, इसमें स्लिप नॉट से इसको ज्वाइंट कर देंगे ऐसे। ये देखिए ज्वाइंट हो गया। अब फिर यहाँ पे एक चेन लेंगे और इसको फिर खींचेंगे, यहीं पे एक ठोर बना लेते हैं। देखिए दो हो गया, तीन चार और ये पाँच हो गया, काफ़ी है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ ला के फिर इस वाले में डबल डबल बना लेना है। तो इस रो को कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए इसकी सेकेंड रो भी हमने कंप्लीट कर ली। ये देखिए इस तरीके से हमने सारी ये बना लिया, सारा येलो वाला सारा देखिए चार चार बन गया है ना। अब यहाँ पर तीन चेन लिया है, उधर घूम जाएंगे, टर्न हो जाएंगे और फिर एक में एक में डबल क्रोशिया बना लेते हैं, ठीक है। देखिए दो हो गया चेन को लेकर के, फिर नेक्स्ट वाले में डालेंगे, दो बना लेंगे। एक वाले चेन में दो डबल क्रोशिया बनाना है, ठीक है। तो देखिएगा हमने पहले भी आपको सब बता दिया है, फिर भी दोबारा बता रहे हैं कि आपको अगर उसमें कंफ्यूजन लगे तो इस वाली वीडियो को देख करके आप आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। चैनल पर जा कर के आप सारी वीडियोस चेक कर सकते हैं और मेरे चैनल पे बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मैंने अपलोड कर दी है। गेट पर्दे की डिज़ाइन है, थलपोस की डिज़ाइन है, वहाँ से आप देख करके अच्छी अच्छी अगर आपको पसंद हो तो वहाँ से आप बना सकते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, देखिए नौ चेन बना लिया ना। फिर इसको खींचेंगे और पफ बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिएगा यहाँ पे दो तीन चार पाँच एक छः, देखिए, और यहाँ पे इसको हम ऐसे बांध देंगे, ठीक है। फिर इसके बाद से देखिए ये जो है ना, इस ये वाला यहाँ पे हम ऐसे डाल के यहाँ पे स्लिप नॉट लगा लेते हैं ऐसे, और फिर एक और चेन लेते हैं और यहाँ पे एक और पफ बना लेते हैं। देखिए देखिए यहाँ पे एक और पफ बना लेते हैं। इसको बराबर रखना है, ज़रा सा भी इधर उधर नहीं करना है। देखिए देखिए यहाँ पे खींचिए थोड़ा सा धागा हमसे, इसका बहुत ख्याल रखना है कि धागा कहीं से पकड़ में ना आए, खींचे नहीं, डिज़ाइन बिगड़ जाएगी। खोल के आदमी सही कर सकता है फिर से। देखिए अब चाहे तो इसको हम देखिए थोड़ा सा खोलते हैं, थोड़ा सा बिगड़ गया, अच्छा नहीं लग रहा है। देखिए यहाँ पे ऐसे खींचेंगे थ्रेड को, और जो ये वाला नहीं है साइड में इसके, इसमें से डाल के हम पफ बनाएंगे इस तरीके से। देखिए ऐसे ऐसे, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, नौ बना लिया हमने। और उसके बाद से फिर इसमें डाल करके यहाँ पे देखिए दो बना लेना है, दो दो डबल क्रोशिया बना लेना है। ये थर्ड वाली रो है, ठीक है। ऐसे ही बनाते हुए चले जाना है, एक में डबल डबल क्रोशिया करना कुछ भी, जैसे सेकंड बनेगी वैसे ही थर्ड वाली बनेगी, लेकिन यहाँ पे हमें फंदे बढ़ाने हैं इस जगह पे। ये देखिए इस जगह पे हम थोड़े फंदों को बढ़ाते हुए चले जाएंगे और कुछ भी नहीं करना है। जैसे सेकंड वैसे थर्ड, और फर्स्ट वाली रो जो है ना वो थोड़ी सी अलग है। बस बहुत इजी डिज़ाइन है ये। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, देखिए नौ बनाया। फिर यहाँ पे हम पफ बना लेते हैं ऐसे, जैसे पफ बनाया हमने सेम पफ बना के यहाँ पे स्लिप नॉट लगा के ज्वाइंट करेंगे। फिर इसी जगह पे एक और पफ बनाएंगे और फिर यहाँ पे आके फंदे बढ़ाएंगे, ठीक है। तो इसको हम पूरी रो को आपको कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं। ये देखिए हमारा येलो वाला ये देखिए कंप्लीट हो गया बन करके। ये देखिए, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच फ्लावर बने ना। अब चार बनेंगे, तो अब हम रेड वाले से बनाएंगे, रेड वाले के बाद फिर ब्लू वाले से बनाएंगे और ब्लू वाले के बाद फिर रेड से, तब जाके ये हमारा येलो से, फिर येलो के बाद रेड से अभी बनाना है हमको। तो इसकी भी देखिए रेड वाले की भी तीन लाइनें रहेंगी, ब्लू वाले की भी तीन और येलो वाले की भी तीन। तो देखिए ब्लू वाली दो हो गई, येलो वाली दो हो गई, इनकी एक एक लाइन और बिननी है, और रेड वाले की अभी दो लाइनें और बिननी है, तब जाके ये कंप्लीट होगा। ये देखिए ना, ये देखिए, और ये जो इसका जो हमने कंप्लीट कर दिया है, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। ये देखिए, तो चलिए इसको पूरा कर लेते हैं, पूरा करके फिर दिखाते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं इसका पार्ट। टमाटर तो हम बाद में बना के दिखाएंगे, पहले इसको हम पूरा कर लेते हैं। ये देखिए बन करके ये वाला पार्ट हमने कंप्लीट कर दिया है, बना दिया। ये देखिए इस तरीके से, देखिए फ्रेंड्स, देखिए अब इसमें केवल हमें टमाटर बनाना बाकी है। देखिए वो देखिए वहाँ पे कॉर्नर तक पूरा हमने आज इसको ये पूरा पार्ट, कल हमने इतना बनाया था, देखिए इतना ही कंप्लीट किया था, आज हमने देखिए पूरा डे लगा है, इतना हमने इसमें कंप्लीट कर दिया। अब कल हम इसमें टमाटर लगा के इस पूरे डिज़ाइन को आपके साथ हम शेयर करेंगे फुल वीडियो। ये देखिए ये है इसका एक पार्ट पहला जो आपके साथ हम शेयर कर चुके हैं, और इसका ये देखिए सेकंड पार्ट जो बन करके कंप्लीट हो गया। ये देखिए कितना, देखिए आप चाहें तो आप इसमें टमाटर लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। और एक और बताएंगे आपको, और नहीं तो आप यहाँ पे पॉम पॉम फ्लावर्स लगा सकते हैं वुलन को कट करके, वो भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो जिस तरीके से आप बनाना चाहें उस तरीके से बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए पूरा ये हमने कंप्लीट कर दिया है। अब इसमें टमाटर बनाना बाकी है, इसको भी कंप्लीट करके फिर पूरी फुल वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा। और जिसने चैनल सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ नया लेकर। Thank you.